अरे यार आटो तो न तेज चलाओं अरे इस आप इतने घरेक होने में को आटो इससे ज़्यादा तेज क्या चलाओं चलाओंगा तो एक्सिवेंट हो जाएगा अरे भाई अगर इसी तरह से आटो चलाओंगे तो स्टेशन पर पहुँचने से पहले मेरी ट्रेन निकल जाएगी क्या की की कर रहे हो मैंने को जोक सुनाया क्या जोक किते सुनाया साब आपने इस घने कोहरे में दस फीट की दूरी पर भी कुछ दिखाई ने दे रहा आटो चलाना भी मुश्किल हो रहा है तो फिर आपकी ट्रेन कैसे चलेगी और जल भी गई तो कही टक्रा कर पड़ी मिलेगी वो जमाने लट गए जब कोहरे की कारण ट्रेन द्रुगटना ग्रस्त हो जाती थी हमारी रेलवे के लिए यात्रियों की जान माल की सुरक्षा सर्वो परी है ट्रेन लेट भले हो जाए पर द्रुगटना ग्रस्त नहीं होनी चाहिए हमारी रेलवे का मोटो भी यही है सरक्षा, सुरक्षा और समय पालन और अब तो फोक सेफ डिवाइस की कारण गने कोहरे में भी ट्रेन सरक्षा और सुरक्षा के साथ चलती है फोक सेफ डिवाइस यह क्या बला साब फोक सेफ डिवाइस एक यंतर है जो GPS पर चलता है इस डिवाइस में उस रेल रूट और सिगनल की पूरी जानकारी पहले से फीड कर दी जाती है जिस पर ट्रेन को दोड़ना होता है अच्चा क्या इससे रेल की ड्रावर को दिखने लग जाता है ऐसा ही समझो गना कोवरा चाने पर सिगनल दिखता नहीं है पर यह फौक सेफ डिवाइस आजे आने वाले सिगनल की दूरी को बताता है तर्था सिगनल आने का आगावी करता है जिस से रेल ड्रावर ट्रेन की गती को सिगनल की दूरी के अनुसार नियंतिर कर सकता है अगे वह यह तो बड़े काम का यंतिर साव एक हमें भी दिलबा दीजिये ना ताकि हमारा ओटोरिक्सा भी इस घने कोहरे में बिना एक्सियन्ट के चल सके